सब्सक्राइब कर दो हमारे रीट्यूब चैनल जीप पी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए में बहुत सबस्दों आप सबस्दों को जादा कोंषिन पुछा कि मोडरेशन पॉलीशी है या नहीं तो देखो गईज उन्होंने क्या बोला आपने लिक्षिक्षा बोर्ड की निश्यलक हेल्पलाइन वपरामर्श सेवाओं में आठका सबस्वागत है वेल्कम तू फ्री हेल्प्लाइन एंद कंसिलिंग सर्विसेज अफ सेंट्रल बौर्ड अफ सेकंडरी अधुकेशन रिपया हिंदी के ले एक दपाया बौरड परिक्षा के तनाव कम करने के टिप्स जानने जी गुड़ीनिंग सर गुड़ीनिंग जी सर पूसन सर इससा क्लास 12 के अंदर मोडेरेशन पॉलीसी है है सर या नहीं सर जी मोडेरेशन पॉलीसी अब एक्जाम कितने हुए आपके सर एक्जाम सारे खतम हो गए सर जी मोडेरेशन पॉलीसी नहीं है नहीं सर इससा क्या होती वह बता दू क्यूंकि अभी ऐसे बहुत सब्सक्राइजिन को नहीं पता मोडेरेशन पॉलीसी नहीं है क्या होती है देखो गाइस मोडेरेशन पॉलीसी अगर मैं सिंपल वर्ट में बताऊ बताऊं तो इसका मतलब यह होता है कि आपको एक्ट्रा पांस दस पंदा नंबर मिलते हर एक स्टूरेंड को जिससे जो कई सारे देखो गाइस कॉपी चेकिंग हर एक टीचर अलग तरीके से करता है तो सीब्स ही जाता है कि हर किसी को एवरेज रख दे मतलब किसी बच्चे के साथ में पार्ट्यल्टी नहीं हो इसलिए मोडेरेशन पॉलीसी सीब्सक्राइज से देती हर एक बच्चे कि मतलब जिन सब्सक्राइब का काफी हाड था उसमें मोडेरेशन पॉलीसी मिलेगी तो गाइस देखो वैसे दो सीब्सक्राइज एक अब आपने कॉल रिकॉर्डी में सुना की मोडेरेशन पॉलीसी बंद नहीं किया है अगर आप ज्यादा सोर मता होगी ज्याधा इमांड करोगी moderation policy चालू करो चालू करो चालू करो तो इस कारण से आपको ही loss हो जाएगा क्यों इंटर्नली cbsc स्टार्ट करके बैठी है वो बंद नहीं किया उसे moderation policy cbsc ने इसलिए moderation policy officially बंद कर दिया है क्योंकि एक तो दूसरी बोर्ड जो भी state उनकी तब से प्रेशन आने लग गया और दूसरी बागा सुप्रीम कोर्ड के अंदर जैसे अभी वोर्ड एक्जाम कैंसल को लेकर कई सारे बाते हुई थी उसी तरीके से 2016-2017 के अंदर moderation policy बंद करने के लिए कई बाते हुई थी इसलिए cbsc को सुप्रीम कोर्ड की बात मानकर moderation policy को abolish करना पड़ा बट गाइस moderation policy का कई बच्चों का future बसता था इसलिए cbsc ने internally moderation policy को चालू रखा आप गाइस टैंस मतलो moderation policy abolish नहीं हुई है इंटरनली मतलब अंदर ही अंदर चल रही है तब ही तो गाइस आप लास्ट रिजल्ट चेक करोगे उससे पहले का रिजल्ट चेक करोगे तो आपको पता लगेगा कि moderation policy चालू है बच्चे जो hard subject थे उसमें pass हुए थे जिनके कोश में पर काफी hard है थे उनके अंदर बच्चों ने बहुत अच्छा score किया और गाइस कई सारे टीचर से जिटायर टीचर की बात करों जो भी काम नहीं कर रहें cbsc के स्कूल्स के अंदर cbsc copy checking करने अब नहीं चाते उन्होंने खुद ने बता कि पहले cbsc ने officially moderation policy को बंद कर दिया था लेकिन unofficially वो अंदर अंदर यंदर moderation policy को चालू रखा था देख पहले moderation policy हर एक subject में मिलती आप ज्यादा demand मत करो cbsc को खुद को अपना रिजल्ट अच्छा दिखाना होता है क्योंकि एक level का board है कोई state board या भी कोई छोटा मोटा board नहीं है गाइस वैसे तो मैंने काफी कोशिस करी कि simple language में बताई आपको अगर अभी आपको कोई डाउट है तो स्कीन पर में contact नमर दे रहे हैं वीडियो अच्छी लगी वीडियो में बताईगे अगर आपको सही लगी तो अपने fans से वीडियो जुरू शेक करना तो दोस्तों इस व